हेलो एवरीवन, आज की क्लास में बहुत ही प्यारी क्लास लेके आया हूँ। एक एक वर्ड को मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा, साथ में आपको ग्रामर के सभी रूल्स भी बताऊँगा। अगर आप थोड़ी सी भी ये video देखती हैं तो आपको बहुत ही प्यारी लगेगी। इस video को एंड तक ज़रूर देखें। आइए स्टार्ट करते हैं। Save water save life. Save water का मतलब होता है, सेव का मतलब होता है बचाना, स्टोर करना। वाटर मतलब पानी, सेव लाइफ जीवन बचाना। इसके ऊपर पूरा ऐसे है, पूरी स्टोरी है। आइए स्टार्ट करते हैं। वाटर, वाटर का मतलब होता है पानी। इज मतलब है the most important and, the most का मतलब होता है सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट। इम्पोर्टेंट का मतलब क्या होता है? महत्वपूर्ण, या फिर आप ज़रूरी वर्ड भी यूज़ कर सकते हो। पानी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है एंड और, एंड और वैल्यूएबल। वैल्यूएबल का मतलब होता है कीमती, कीमती है। और क्या है? कीमती है। Natural resource on earth. Natural का मतलब क्या होता है? नेचुरल का मतलब होता है प्राकृतिक, प्राकृतिक रिसोर्स। रिसोर्स का मतलब होता है संसाधन, संसाधन, राइट। ऑन का मतलब होता है पर, और अर्थ का मतलब होता है पृथ्वी पर, राइट। अब इसको ध्यान से समझो। पानी सबसे ज़रूरी है और कीमती है, प्राकृतिक रिसोर्स है, नेचुरल संसाधन है, सॉरी प्राकृतिक संसाधन है, और किस पर है? पृथ्वी पर है। यहाँ तक आपको क्लियर हुआ। आगे बढ़ती हैं। इट यह, इट यह सस्टेन्स, सस्टेन्स का मतलब होता है जीवित रखता है। क्या रखता है? जीवित रखता है, जीवित रखता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट है, इसमें एस या ई एस लगा है। ऑल लाइफ का मतलब होता है पूरी या पूरे जीवन को, ये पूरे जीवन को जीवित रखता है या पूरी ज़िंदगी को जीवित रखता है। क्योंकि अगर ये जीवित नहीं रखेगा, सस्टेन का मतलब क्या होता है? मनुष्य को, इंसान को जीवित रखता है और पूरे जीवन रखता है, केवल एक जीवन मतलब थोड़े से जीवन तक नहीं, पूरे जीवन तक। There is no life, there का मतलब यहाँ, इज है, नो मतलब नहीं, लाइफ मतलब जीवन, यहाँ जीवन नहीं है, विदाउट बिना, किसके बिना? वाटर पानी के, यहाँ बिना पानी के जीवन नहीं है। दोस्तों video कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताएं, एक प्यारी सी लाइक ज़रूर करें। अगर आपके फ्रेंड आपकी तरह इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं तो उनको भी ये video शेयर करें। वाटर पानी, इज है, नॉट ओनली, देखो नॉट ओनली जहाँ पे भी आ जाए उसका मतलब होता है ना केवल, पानी है ना केवल इम्पोर्टेंट ज़रूरी, पानी ना केवल ज़रूरी है फॉर के लिए, किसके लिए? ह्यूमन बींग्स। ह्यूमन बींग्स का मतलब क्या होता है? ह्यूमन बींग्स का मतलब होता है मनुष्यों को, मनुष्यों को, जो जीवित प्राणी होते हैं उन्हें हम बोलते हैं ह्यूमन बींग्स, राइट। बट लेकिन, बट लेकिन फॉर एंटायर इकोसिस्टम, फॉर का मतलब होता है के लिए, के लिए, द एंटायर का मतलब होता है संपूर्ण, क्या होता है? संपूर्ण। अब देखो जो वाटर है वो केवल मनुष्यों के लिए ज़रूरी नहीं है, ये संपूर्ण इकोसिस्टम, इकोसिस्टम का मतलब क्या होता है? इकोसिस्टम का मतलब होता है प्राकृतिक, प्राकृतिक प्रणाली। क्या होता है? प्राकृतिक प्रणाली। जो भी प्रकृति की प्रणाली चल रही है उसके लिए भी ये वाटर बहुत ज़रूरी होता है, केवल मनुष्य के लिए नहीं, इकोसिस्टम के लिए भी बहुत ज़रूरी होता है। विदाउट इनफ वाटर, बिना इनफ, इनफ का मतलब होता है पर्याप्त, क्या होता है? पर्याप्त। बिना पर्याप्त पानी के, सॉरी पानी के, बिना पर्याप्त पानी के द एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टेंस का मतलब क्या होता है? अस्तित्व। अस्तित्व किसका? इंसानों का। द अस्तित्व ऑफ का ह्यूमंस, मानव का या मानवों का, एज वेल एज एनिमल्स। अब यहाँ ध्यान से समझो, पर्याप्त पानी के, पर्याप्त पानी के बिना द एग्जिस्टेंस, जो अस्तित्व है ह्यूमंस का, मानवों का, as well as, as well as जहाँ पे भी आ जाए इसका मतलब होता है साथ ही साथ, साथ ही साथ एनिमल्स जानवरों का, एनिमल्स जानवरों का। पर्याप्त पानी के बिना केवल इंसानों का नहीं, साथ ही साथ जानवरों का भी कोई अस्तित्व नहीं है, राइट, अस्तित्व भी नहीं है। इज है, क्या है? इम्पॉसिबल, असंभव, असंभव है, बिल्कुल भी एग्जिस्टेंस है ही नहीं, असंभव है बिना पानी के। आफ्टर फ्रेश एयर, आफ्टर का मतलब होता है बाद में, बाद में, फ्रेश एयर ताज़ा हवा, ताज़ा हवा के बाद में, बाद में वाटर पानी, इज़ है, पानी इज़ है द सेकंड, द सेकंड का मतलब क्या होता है? दूस-, सॉरी, दूसरा, मतलब जो सबसे इम्पोर्टेंट पहला फर्स्ट नंबर पे अगर कोई है वो क्या है? फ्रेश है। उसके सेकंड नंबर पे अगर इम्पोर्टेंट कोई चीज़ आती है ह्यूमन बींग्स के लिए या फिर इस दुनिया के लिए, वो क्या आती है? पानी है। सेकंड मोस्ट सबसे इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण या फिर ज़रूरी नेचुरल रिसोर्स। नेचुरल रिसोर्स का मतलब क्या होता है? प्राकृतिक संसाधन, संसाधन, प्राकृतिक संसाधन। फॉर के लिए, फॉर के लिए द सर्वाइवल, सर्वाइवल का मतलब होता है जीने के लिए, जीने के लिए। Of any, of, of any, of का मतलब के, एनी कोई, लिविंग बींग्स, लिविंग बींग्स का मतलब होता है जीवित प्राणी, जीवित प्राणी मतलब जो वाटर है वो दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट प्राकृतिक रिसोर्स है जीने के लिए किसी भी जीवित प्राणी के लिए, राइट। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> वाटर पानी इज है नेसेसरी, नेसेसरी का मतलब होता है ज़रूरी या फिर आवश्यक, या फिर आवश्यक या फिर इसे अति आवश्यक भी बोल सकती हैं। फॉर के लिए, किसके लिए? द सर्वाइवल जीने के लिए, of each living creatures, of का मतलब होता है काकी के, के, ईच प्रत्येक के, प्रत्येक लिविंग क्रिएचर्स, लिविंग वही मैंने बताया था आपको जीवित क्रिएचर, क्रिएचर का मतलब जीव भी होता है और प्राणी भी होता है, दोनों होते हैं इसके मतलब, राइट। तो <clears throat> बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आवश्यक है पानी। ऑन दिस प्लेनेट, ऑन का मतलब पर, दिस मतलब इस, और प्लेनेट मत, प्लेनेट का मतलब होता है ग्रह, प्लेनेट का मतलब क्या होता है? ग्रह। एनिमल्स जानवर, एंड और, एंड और प्लांट्स, प्लांट्स, प्लांट्स का मतलब होता है पौधों, और पौधों के लिए पौधे <clears throat> can not survive without water, can not नहीं सकते हैं, सर्वाइव जी, विदाउट बिना, वाटर पानी के, दोबारा समझो, जो एनिमल्स हैं और जो पौधे हैं कैन नॉट नहीं सकते हैं, जी सकते हैं बिना पानी के। ना जानवर जी सकते हैं, ना पौधे जी सकते हैं, ना ही हमारे ह्यूमन बींग्स यानी मनुष्य जी सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अबाउट लगभग लगभग <clears throat> seventy one percent seventy one percent of का किसका? अर्थ सरफेस। अर्थ का मतलब होता है पृथ्वी, अपस्ट्रॉफी एस इसका मतलब होता है का की के, पृथ्वी के सरफेस, सरफेस का मतलब होता है सतह। इज है कवर्ड, कवर्ड का मतलब होता है ढका हुआ है, विद वाटर, विद से, वाटर का मतलब होता है पानी से, किससे? पानी से। अब आ, <clears throat> इसको ध्यान से समझो, लगभग 71% पृथ्वी की जो सतह है 71% वो ढकी हुई है, किससे ढकी हुई है? पानी से। मतलब पृथ्वी पे 71% पानी है, राइट, इतना आप समझ लो। अनफॉर्चुनेटली, अन अनफॉर्चुनेटली इस तरीके से पढ़ेंगे हम। अनफॉर्चुनेटली का मतलब होता है दुर्भाग्य से। क्या होता है? दुर्भाग्य से। दुर्भाग्य से ओनली केवल, ओनली केवल तीन परसेंट ऑफ का, तीन परसेंट किसका? पोर्टेबल, ओनली तीन परसेंट पोर्टेबल। पोर्टेबल का मतलब क्या होता है? पीने योग्य, पीने योग्य मतलब तीन परसेंट पानी ऐसा है जो पीने के योग्य है। पानी मतलब वाटर इज है अवेलेबल। अवेल, अवेलेबल का मतलब होता है उपलब्ध है। क्या है? उपलब्ध है, राइट। आप देख लेना, ये हिंदी कभी-कभी गलत हो जाती है मेरी, राइट। उपलब्ध है। वी हम, मतलब एक 71% पानी है बट तीन परसेंट पानी केवल पृथ्वी पे उपलब्ध है पीने के लिए, राइट। बट सॉरी, वी हम टोटली, टोटली का मतलब होता है पूरी तरह से। डिपेंड, डिपेंड का मतलब होता है निर्भर है, निर्भर है ऑन पर, किस पर? पानी पे। हम पूरी तरह पानी पर निर्भर हैं। फॉर के लिए, किसके लिए? मल्टीपल पर्पस। मल्टीपल का मतलब होता है विभिन्न, विभिन्न पर्पस। पर्पस का मतलब होता है प्रयोजनों, प्रयोजनों या फिर इसे हम उद्देश्य भी बोलते हैं। मतलब हम डिपेंड पूरी तरह से हैं पानी पे और एक वजह से नहीं है, हमारे कई सारे उद्देश्य हैं पानी पे, नहाना धोना, खाना पीना, राइट, क्लीनिंग करना, सफाई करना, बहुत सारी ऐसे हमारे उद्देश्य हैं, पर्पस हैं। It's all depend all water, right. Water is पानी, इज है यूज्ड, प्रयोग किया जाता है। यूज्ड का मतलब होता है प्रयोग किया जाता है या फिर <clears throat> यूज़ किया जाता है, उपयोग किया जाता है, राइट, प्रयोग किया जाता है इन में, किसमें, एग्रीकल्चर, कृषि में। पानी कृषि में भी यूज़ किया जाता है। फॉर के लिए, किसके लिए, द इरिगेशन। इरिगेशन का मतलब होता है सिंचाई के लिए, सिंचाई के लिए। क्रॉप्स, क्रॉप्स का मतलब होता है फसलों के लिए, राइट। मतलब जो वाटर है वो हमारा यूज़ किया जाता है इरिगेशन के लिए, कृषि में फसलों की सिंचाई के लिए। वी हम यूज़ वाटर, यूज़ का मतलब होता है उपयोग करते हैं या प्रयोग करते हैं, उपयोग करते हैं वाटर पानी का, फॉर के लिए, किसके लिए, ड्रिंकिंग पीने के लिए, कुकिंग पकाने के लिए, राइट, क्लीनिंग सफाई के लिए, बाथिंग नहाने के लिए, राइट। मतलब इन सब चीज़ों के लिए हम वाटर का यूज करते हैं, पकाने के लिए, कुकिंग <clears throat> सॉरी पीने के लिए, पकाने के लिए, सफाई करने के लिए और नहाने के लिए। एंड और, एंड और अदर डोमेस्टिक पर्पसेस, अदर मतलब दूसरे, डोमेस्टिक का मतलब होता है घरेलू, घरेलू <clears throat> पर्पसेस, पर्पसेस का मतलब क्या होता है, प्रयोजनों। क्या होता है प्रयोजनों, मैंने एक वर्ड आपको बताया, या फिर आप उद्देश्य भी बोल सकते हैं, राइट। उद्देश्यों में काफ़ी सारे घरेलू उद्देश्य होते हैं, राइट। इन <clears throat> अब ये अलग है, <clears throat> इन में इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज का मतलब होता है उद्योगों में। क्या होता है, जो हमारे <clears throat> उद्योग होते हैं जिसे हम बोलते हैं फैक्ट्री। क्या बोलते हैं, फैक्ट्री। हिंदी भाषा में इसे उद्योग बोलते हैं। उद्योगों में इंडस्ट्रीज वाटर पानी इज है यूज्ड प्रयोग किया जाता है या उपयोग किया जाता है। एज, एज का मतलब होता है रूप में, के रूप में, के रूप में, किसके रूप में? आ कोलनट, आ एक कोलनट, कोलनट का मतलब होता है शीतलता के लिए, शीतलता। जैसे मैं आपको समझाता हूँ, जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं उनमें क्या होता है, काम होता है, वर्क होता है, तो फैक्ट्रीज़ में जो मशीनरी के पार्ट होते हैं या फिर कोई जो चादर होती है लोहे की, तो उनको ही शीतलता के लिए, उन्हें पानी में डालने के लिए, उन्हें शीतल करने के लिए, ठंडा करने के लिए पानी का यूज़ किया जाता है। सॉल्वेंट, सॉल्वेंट का मतलब होता है घुलने के लिए, राइट। कहीं कहीं पे फैक्ट्री में साबुन बनने आए, कहीं पे कोई चीज़ बन रही है तो उसमें पानी पड़ रहा है, राइट, तो उसके लिए भी हम यूज़ करते हैं वाटर का। एंड और ऑल्सो भी <clears throat> यूज्ड, प्रयोग करते हैं इन में अदर, दूसरे मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग का मतलब होता है उत्पादन में, उत्पादन में <clears throat> और भी हम दूसरे उत्पादन में हम इसका यूज करते हैं। फैक्ट्री में केवल एक ही चीज़ में नहीं, और भी चीज़ों में भी हम इसका यूज़ करते हैं। आगे देखते हैं मैनी उत्पादन पर्पसेस, वही प्रयोजन में। अब मैं आपको ऐसे ही पढ़ा देता हूँ, एक एक चीज़ आपको समझ में आएगी। डिफ़िकल्ट वर्ड मैं लिख देता हूँ, राइट, बाकी नॉर्मल वर्ड तो आप सीख रहे होगे धीरे धीरे। <clears throat> दिस यह टेल्स बताता है, अस हमें, हाउ कितना, वाटर पानी, इज है, द मोस्ट सबसे ज़्यादा, एसेंशियल, एसेंशियल का मतलब होता है ज़रूरी। ये सारी चीज़ें हमें बताती हैं कि जो वाटर है वो कितना ज़्यादा ज़रूरी है। कॉम-, कॉम्पोनेंट, कॉम्पोनेंट, कॉम्पोनेंट का मतलब होता है भाग, ऑफ लाइफ, किसका? जीवन का, राइट। एंड और एवरी प्रत्येक, ड्रॉप, ड्रॉप का मतलब होता है बूंद, बूंद, ऑफ वाटर पानी की, इज है विटल, विटल का मतलब होता है अति आवश्यक, अति आवश्यक, अति आवश्यक है। फॉर के लिए, किसके लिए? सस्टेन्स, सस्टेन्स, सस्टेन्स का मैंने आपको बता दिया, जीवित रहने के लिए या रखने के लिए, जीवित रहने के लिए एक एक बूंद पानी की बहुत अति आवश्यक है, राइट। आगे बढ़ते हैं हम थोड़ा सा, राइट। देयरफॉर का मतलब होता है इसलिए, इसलिए वाटर पानी, वाटर ये हमारा मिसप्रिंट हो गया था। आगे बढ़ते हैं, वाटर पानी, कंजर्वेशन, कंजर्वेशन, कंजर्वेशन का मतलब होता है संरक्षण, क्या होता है?
संरक्षण। तो पानी का जो संरक्षण है, वाटर कंजर्वेशन है, इज़ है इम्पोर्टेंट, ज़रूरी है, टू सेव बचाने के लिए, लाइफ जीवन को बचाने के लिए, ऑन पर दिस प्लेनेट इस ग्रह पे। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों तक ये वीडियो ज़रूर शेयर करें।